Hey guys, good evening and welcome to Devbhoomi Career Point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। आने वाला जो आपका एग्जाम है आर ओ आर ओ प्रारंभिक परीक्षा 17 दिसंबर को, इसके लिए आप जी तो मेहनत कर रहे होंगे। ऐसे ही मेहनत करते रहिए दोस्तों, कंटिन्यूटी बना के रखिए। एक दिन आपका गवर्नमेंट जॉब का सपना भी जरूर सच होगा, बशर्ते आपकी डेडिकेशन मोटिवेशन खत्म नहीं होनी चाहिए और पेशेंस रखना उत्तराखंड में बहुत ज़रूरी है किसी भी एग्जाम के लिए। बाकी देखिए रीजनिंग की टेस्ट सीरीज स्पेशली मैंने शुरू की आप लोगों के लिए ग्रुप सी एग्जाम के लिए और साथ ही आर ओ आर ओ परीक्षा के लिए। आर ओ आर ओ में 50 नंबर के रीजनिंग के प्रश्न बनेंगे आपके और ग्रुप सी में हमेशा ही 10 नंबर की रीजनिंग पूछी जाती है। तो इन एग्जाम्स के लिए जो ये सेशन मैं आपको देता हूँ, आज टेस्ट नंबर 7 है। इन सभी रीजनिंग के टेस्टों को आप फॉलो कीजिए, इसका निश्चित लाभ आपको सभी एग्जामों में मिलेगा आगे, जहां पर रीजनिंग के प्रश्न पूछे जाते हैं। बाकी हमारे एप्लीकेशन स्टोर पे आपका आर ओ आर ओ प्रारंभिक परीक्षा 17 दिसंबर के लिए जीएस की टेस्ट सीरीज चल रही है। अभी तक 3-4 पेपर हो चुके हैं। अभी भी आपने एनरोल नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है इस टेस्ट सीरीज का, आप इनरोल कर सकते हैं और अपने टाइम के हिसाब से इन टेस्ट सीरीजों को आप कभी भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट टेस्ट सीरीजों का, ओल्ड पेपर्स का और मॉक टेस्ट का मिलता है, ये मैं हमेशा ही बोलता हूँ। आप एक कॉम्बिनेशन बना के देखो किसी भी एग्जाम से एक महीने पहले आप खूब सारे मॉक टेस्ट लगाओ, आप ज़्यादा से ज़्यादा ओल्ड पेपर्स देखो और आप ज़्यादा से ज़्यादा फुल लेंथ practice set लगाओ अलग अलग जगहों से। इसका बहुत फ़ायदा आपको मिलेगा, क्योंकि ये एक मेथड ही ऐसा होता है जिसमें 4 विकल्प आते हैं, एक क्वेश्चन होता है, इसका एक पैटर्न होता है और इस पैटर्न को बार बार जो दोहराता है, यानी कि एमसीक्यूज लगा रहा है, पुराने पेपर देख रहा है, मॉक टेस्ट लगा रहा है, फुल लेंथ देख रहा है, फिर पुराने पेपर देख रहा है, अदर स्टेट के पेपर देख रहा है, अदर स्टेट के पीसीएस के प्री के पेपर देख रहा है, अदर स्टेट के रीजनिंग के क्वेश्चनों को देखा जा रहा है। तो एक रिपीटेशन हो रहा है और जो हमारा एक पैटर्न बनता है एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चनों को सॉल्व करने का, इसका कॉन्फिडेंस और जो कैपेबिलिटी है वो बढ़ते ही जाती है। तो ये जब आपका एक पीक लेवल पे पहुंच जाता है तो आपका हर एग्जाम क्रैक हो जाता है। फिर उत्तराखंड में ग्रुप सी का एग्जाम हो, उत्तराखंड पीसीएस, लोअर पीसीएस प्री का एग्जाम हो, ये समीक्षा अधिकारी वाला एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम, तो आप इस चीज़ को फॉलो कीजिए। टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा लगाओ, पुराने पेपर को भी ज़्यादा से ज़्यादा देखना है आपने। ठीक है, बाकी चलिए शुरू करेंगे आज का सेशन। आज है रीजनिंग का टेस्ट नंबर 7। अच्छे क्वेश्चन है आज के सेशन में भी, तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है भाई आपका वेन आरेख से क्वेश्चन है, तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, वेन आरेख वाले क्वेश्चन को। बाकी देखिए और भी क्वेश्चन इसमें आपको मिलेंगे, मैथ के क्वेश्चन भी आज इसमें आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन है देखिए, निम्न में से कौन सा आरेख भाई रेलगाड़ी, बस और यात्रियों के बीच में संबंध दिखाता है? तो बताइए इनमें से कौन सा आरेख है जो यहाँ पे संबंध दिखाएगा रेलगाड़ी, बस और यात्रियों के बीच में। थोड़ा इसको पेन को थोड़ा वो कर लेते हैं।
ठीक है, अब सही होगा, अब ठीक है। तो देखिए ध्यान से देखेंगे दोस्तों, तो देखिए अगर मैं इसका वेन आरेख बनाऊं इस क्वेश्चन का, तो हमको साफ पता चलता है। देखिए आ, कुछ यात्री, जैसे यात्री जो होंगे ना, कुछ यात्री, तो ये मान लिया मैंने यात्री। अब कुछ यात्री ऐसे होंगे जो रेल से ट्रेवल करते होंगे, यानी कि रेल से जाएंगे, यानी कि रेलगाड़ी हो गया। और कुछ यात्री जो होंगे वो बस से भी जाएंगे, ठीक है। तो ये बस हो गया भाई, ठीक है। तो बस यात्री और रेल में जो संबंध होगा, ये वाला जो वेन आरेख बनेगा बिल्कुल एक्यूरेट है। इसका मतलब ये है कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो ये वाला वेन आरेख इसका बिल्कुल सही है, ऐसा वाला है। मतलब कुछ यात्री बस में जाएंगे या बस में कुछ यात्री होंगे और कुछ यात्री रेल में होंगे, या आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं कि कुछ यात्री बस से जाएंगे, कुछ यात्री रेल में सफर कर रहे होंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। इन आरेखों में से कौन सा शिक्षक, चिकित्सक और पुलिस के बीच में सही संबंध प्रदर्शित करता है? तो देखिए शिक्षक, शिक्षक जो हो गया ये हो गया भाई हमारा टीचर, ठीक है, टीचर का काम है पढ़ाने का। इसके बाद चिकित्सक यानी कि ये हो गया हमारा डॉक्टर, डॉक्टर भाई हमारा इलाज करता है। और पुलिस जो हो गया ये अलग ही चीज हो गई, यानी कि ये हो गया पुलिस जो कि हमारी मित्र पुलिस है उत्तराखंड की। तो तीनों ही जो आरेख हैं ये अलग अलग अपने आप को दर्शा रहे हैं, यानी इनमें किसी का भी एक दूसरे से संबंध नहीं होगा, क्योंकि टीचर एक अलग ही चीज है, डॉक्टर अलग ही प्रोफेशन है और पुलिस का अलग ही प्रोफेशन है। तो इसका जो आरेख बनेगा वो ऑप्शन बी वाला बनेगा, ठीक है, तीनों अलग अलग होंगे, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन बोल रहा है, देखिए प्रश्न चिन्ह के स्थान पर निम्न विकल्पों में से कौन सा आएगा। तो देखिए आपको क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन भी हमेशा बनेंगे, मैंने बोला था पिछले वीडियोस में जब मैंने आपको फर्स्ट में कराया था, फर्स्ट टेस्ट में, तो ऐसे क्वेश्चन हमेशा बनते हैं। तो इसमें देखिए एक पैटर्न, जहां से क्वेश्चन मार्क है या जहां पे अगला नंबर है क्वेश्चन मार्क के, वहां से पैटर्न को शुरू करो आप, या तो क्लॉकवाइज जाओ इसमें, ठीक है, या आप जो ये वाला कॉर्नर है इस कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर को मैच करके देखो, इस कॉर्नर से इसको मैच करके देखो, और इस वाले जो आमने सामने के जो आमने सामने नंबर्स दिए इन्हीं में संबंध निकाल के देखो। अब मैं देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्लॉकवाइज जाना चाहूंगा, इसमें मेरे को लगता है कि इसका आंसर क्लॉकवाइज है। तो क्लॉकवाइज कैसे आंसर इसका देखिए, इसका आंसर निकल रहा है देखिए चार गुना दो धन दो, तो चार दूना आठ और आठ में दो जोड़ेंगे दस। अगला देखिए दस गुणा दो धन दो, दस दूना बीस, बीस में दो जोड़ेंगे बाईस, बाईस गुणा दो धन दो, बाईस दूना चौवालीस और चौवालीस और दो छियालीस, छियालीस गुणा दो धन दो, ठीक है, तो छियालीस दूना कितना होता है बयानबे और बयानबे दो चौरानबे, चौरानबे गुणा दो धन दो, तो चौरानबे गुणा कितना हो जाता है, तो ये हो जाता है one eighty eight, one eighty eight में जब मैं दो जोड़ूंगा तो ये कितना हो जाएगा एक सौ नब्बे, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका उत्तर। सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है देखिए, शब्द लेप्रोस्कोपिक के अक्षरों के क्रम को अपरिवर्तित रखते हुए प्रत्येक अक्षर का केवल एक बार प्रयोग करना है, इससे कितने अर्थपूर्ण शब्द बन सकते हैं, ठीक है। यानी कि जो हमको शब्द दिया है देखिए L A P A R O S C O P Y, ठीक है, लेप्रोस्कोपी दिया है। इसको हमने चेंज नहीं करना है, जो अल्फाबेटिक जो क्रम है वो सेम रखना है और हमने ये ढूंढना है कि इसमें कैसे सार्थक शब्द बन सकते हैं। तो देखिए इसमें जो सबसे पहला सार्थक शब्द बन रहा है वो तो बन रहा है L A P lap, lap मतलब गोद, ठीक है, पहला सार्थक शब्द इसमें बन रहा है लैप, ठीक है। उसके बाद अगर ध्यान से देखें आप, ठीक है, P A R O S prose कुछ नहीं हो रहा है, अप्रो, अप्रोज भी नहीं होता। फिर ये बन रहा है, देखिए अगला जो वर्ड बना है इसमें copy, C O P Y copy, ठीक है, तो यानी कि C O P Y same रखने पे, तो यानी कि इसमें से आपके दो सार्थक वर्ड बन रहे हैं लैप्रोस्कोपी में, अक्षरों का क्रम अपरिवर्तित रखते हुए, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा इसमें, दो इसमें अर्थपूर्ण शब्द बन सकते हैं, लैप और कॉपी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है देखिए भैया आपका, अगला क्वेश्चन बना है आपका परसेंटेज वाला क्वेश्चन है। आकाश को ए विषय में तिहत्तर अंक मिले हैं, ठीक है, आकाश जो है उसको ए में कितने अंक मिले हैं, तिहत्तर अंक मिले हैं, और बी विषय में उसको छप्पन परसेंट मिला। बी का हमको पता नहीं, प्रतिशत में दे दिया छप्पन प्रतिशत, यानी कि हम इसको छप्पन बट्टा सौ भी लिख सकते हैं प्रतिशत मतलब। और सी में उसने एक्स अंक पाए हैं, तो सी विषय में उसके एक्स अंक हैं जो हमें पता है नहीं। और प्रत्येक विषय में अधिकतम 150 अंक थे, प्रत्येक विषय में अधिकतम बोला, यानी कि अधिकतम प्रत्येक विषय में 150 यहाँ पे भी होगा, 150 यहाँ पे भी होगा, 150 यहाँ पे भी होगा, ठीक है। तीनों विषयों में मिलकर आकाश को कुल चौवन प्रतिशत अंक मिले हैं। तो तीनों विषयों में यानी कि ए धन बी धन सी, तीनों विषयों में कितने मिले हैं आकाश को चौवन परसेंट, ठीक है। और ये चौवन परसेंट कितने मार्क्स का हो जाएगा टोटल, डेढ़ सौ का ये है, डेढ़ सौ का ये है, डेढ़ सौ का ये है, यानी कि साढ़े चार सौ में से उसको चौवन परसेंट मार्क्स मिले हैं, तो साढ़े चार सौ का चौवन परसेंट आपका यहाँ पे हो जाएगा, ये निकाल लेना है आपको। अब ये बोला कि सी में कितने अंक मिले हैं, तो इसके, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो आपका सी में जो अंक है उसके प्राप्त वो भी पता चल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये निकाल लेते हैं भाई कि आकाश के, आकाश को जो चौवन परसेंट नंबर मिले हैं ना टोटल, वो उस चौवन परसेंट की वैल्यू क्या होगी। तो चौवन परसेंट का मतलब ये है कि आकाश को चौवन बट्टा सौ नंबर मिले हैं, ठीक है, कितने मार्क्स में से, तीन विषयों में, एक मार्क, एक विषय का मार्क्स था डेढ़ सौ, तो तीनों का हो जाएगा साढ़े चार सौ। तो इस इक्वेशन को सॉल्व करना है आपने, ठीक है। तो ये हो जाएगा भाई हमारा, देखिए अगर इसको हम सॉल्व करते हैं तो इसको सॉल्व कर देते हैं, चलिए सौ को अगर हम काट देते हैं किससे, पाँच से काट दो, चलो बीस पंचे सौ और पाँच नम पैंतालीस, ठीक है, नब्बे हो गया। फिर काट दीजिए दस से, पाँच से फिर काट देते हैं चार, ठीक है, और यहाँ कितना हो गया अठारह पंचे नब्बे, ठीक है। फिर हम चार को काट देते हैं, देखिए यहाँ पे चार से चौवन को, यानी कि कितनी बार जाएगा, चार का भाग चौवन में नहीं जाएगा, ठीक है, चार का भाग अठारह में भी नहीं जाएगा, तो दो यहाँ हो गया, नौ यहाँ हो गया, और दो से चौवन काट दिया हमने, कितना हो गया, तो दो से चौवन काटने में सत्ताईस हो गया, ठीक है। अब ट्वेंटी सेवन इंटू नाइन करना है आपने, तो नौ सत्ते तिरसठ, नौ दूना अट्ठारह और छः चौबीस, यानी कि दो सौ तैंतालीस नंबर लाया हो टोटल। टोटल तीनों विषयों में जोड़ के जो चौवन परसेंट था, चौवन परसेंट की वैल्यू आ गई दो सौ तैंतालीस। अब दो सौ तैंतालीस में से हमको ये तो पता है कि उसके विषय ए में कितने हैं, दो सौ तैंतालीस, विषय ए में उसके तिहत्तर नंबर है। देखिए ध्यान से समझिएगा, ए विषय में उसके तिहत्तर है, बी में छप्पन बट्टा सौ है, तो दो सौ तैंतालीस में से हमको तिहत्तर तो पता है ए में है, तीनों विषय में दो सौ तैंतालीस नंबर थे। अब हमारा बी की जो नंबर है वो हमने निकालने पड़ेंगे, तो इसमें से भी घट जाएगा कौन सा, बी में जो नंबर थे देखिए छप्पन बट्टा सौ, ठीक है, तो छप्पन गुणा कितने में से, एक सौ पचास में से सौ, ठीक है, इस इक्वेशन को आपने सॉल्व कर देना है तो आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए इसको सौ कर सॉल्व करते हैं, तो सौ से देखिए दो बार कट गया पचास से, पचास से डेढ़ सौ, और दो से ये भी कट गया कितनी बार, छप्पन, यानी कि दो दूना चार, दो अट्ठे सोलह, अट्ठाईस, अट्ठाईस क्या हो गया चौरासी, तो यानी कि दो सौ तैंतालीस माइनस सेवेंटी थ्री माइनस चौरासी, ठीक है, आप घटा दो, दो सौ तैंतालीस में से तिहत्तर गया तो कितना हो गया, दो सौ तैंतालीस में से अगर तिहत्तर गया तो ये आपका हो गया भाई दो एक सौ सत्तर बचा, और एक सौ सत्तर में से अगर मैं चौरासी घटाता हूँ तो एक सौ सत्तर में से चौरासी घटेगा तो ये हो जाएगा दस में से चार गया छः, और फिर कितना बचा नौ, ठीक है, तो यहाँ पे आपका हो गया नौ में से एक सौ, माफ कीजिएगा एक सौ, कैलकुलेशन क्या हो गया मुझे, एट्टी फोर, दस में से चार गया छः और सत्रह सोलह बचा, सोलह में से आठ गया आठ, तो छियासी नंबर, ठीक है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका उत्तर, ठीक है। तो कितने अंक मिले उसको, छियासी अंक, ठीक है। थोड़ा लंबा हो रहा है मेथड भाई, मैं पूरा बता रहा हूँ इसलिए लंबा हो रहा है, वैसे बहुत से ट्रिक्स हैं इनको सॉल्व करने की, ऐसे क्वेश्चन को बहुत अलग अलग ट्रिक्स हैं, ठीक है, बट मैं आपको कंप्लीटली दे रहा हूँ तो आप इसको देखिएगा जरूर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो 86 इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन है। तो ऐसे क्वेश्चन आ रहे हो यार, मैं जो गणित वाले बनेंगे ना वो ऐसे बनने वाले हैं आपके। कुछ लोग बोले थे कि गणित के क्वेश्चन किस प्रकार के बनेंगे, तो ऐसे बनेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यदि थोक व्यापारी किसी खुदरा व्यापारी को बारह वस्तुएँ नौ वस्तुओं के मूल्य पर बेचता है, ठीक है, और खुदरा व्यापारी उन्हें अंकित मूल्य पर बेचे तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा। ध्यान से समझिए, देखिए क्वेश्चन को समझना भी उतना ही आवश्यक है जितना उसका उत्तर। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है देखिए, नौ जो वस्तु है ना, नौ वस्तु, नौ वस्तु का जो क्रय मूल्य है, क्रय मूल्य, नौ वस्तु का क्रय मूल्य, ठीक है, ये बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर। देखिए क्वेश्चन यही बोल रहा है ना, यदि थोक व्यापारी किसी खुदरा व्यापारी को बारह वस्तुएँ नौ वस्तुओं के मूल्य पर बेचता है, यानी कि नौ उसने जो खरीदे थे उसी के मूल्य पर बारह चीजें बेची गई, यानी कि नौ वस्तुओं का मूल्य बारह के विक्रय के बराबर है, ठीक है।
अब देखिए, यदि खुदरा व्यापारी उन्हें उनके अंकित मूल्य पर बेचे तो उसका लाभ प्रतिशत क्या हो जाएगा? कितना अच्छा क्वेश्चन घुमाया। तो लाभ प्रतिशत हो जाएगा यहाँ पे देखिए, लाभ प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा? बारह वस्तुओं को, ठीक है, क्योंकि बारह वस्तुएँ बेची जा रही तो बारह माइनस वस्तुओं का क्रय मूल्य वास्तविक कितना हो जाएगा? नौ, ठीक है, और बट्टा नौ गुणा सौ, ठीक है, क्योंकि देखिए क्या बोल रहा है वो, यदि खुदरा व्यापारी उन्हें उनके अंकित मूल्य पर बेचे तो अंकित मूल्य तो वही होगा ना जो जिसमें व्यापारी को मिला है वो। तो बारह वस्तुएँ हैं तो बारह रखा हमने और नौ पे उनको खरीदा गया था, ठीक है, माइनस नौ हो गया और नौ पे उनको बेचा जा रहा है। तो सौ पे अगर प्रतिशत निकालेंगे इसका, तो जब इस इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा। तो बारह में से नौ गया कितना हुआ? तीन बट्टा नौ गुणा सौ, ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा तीन एकम तीन और तीन तिया नौ, यानी कि सौ बट्टा तीन। अब सौ बट्टा तीन जब हम करेंगे तो कितना हो जाएगा? तीन तिया नौ, दस, तीन तिया नौ, फिर बचा एक शेष और बट्टा तीन, तो तैंतीस सही एक बट्टा तीन प्रतिशत का उसको भाई यहाँ पे मुनाफा होगा, ठीक है। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा तैंतीस सही एक बट्टा तीन प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए आपका, एक खास पद्धति के आधार पर कुछ समीकरणों को हल किया गया है, उसके आधार पर उत्तरित समीकरण का सही उत्तर ज्ञात करना है आपने। तो देखिए वो क्या कर रहा है, तेरह गुणा बारह बराबर छह सौ इक्यावन कर रहा है, ठीक है। अगला क्या कर रहा है वो देखिए, forty one multiply twenty three equal four four eight, ठीक है। तो चौबीस गुणा बाईस क्या होगा, तो चौबीस गुणा बाईस निकालना है हमने, ठीक है। तो तेरह गुणा बारह अगर करके हम देखते हैं तो ये कितना हो जाता है, तेरह दशमलव एक सौ तीस, तेरह दूना छब्बीस, एक सौ छप्पन हो रहा है, ठीक है। डायरेक्ट तो इनको गुणा नहीं किया है। अब कर क्या रहा है देखिए इन क्वेश्चन में, ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व कर रहा हो। इस क्वेश्चन में जो हमको डिजिट दिया गया ना, ऊपर तेरह दिया गया है, इसको वो चेंज कर दे रहा है, तेरह को वो तीन एक, तीन को तीन एक कर दे रहा है, इकतीस गुणा बारह का वो बारह एक दो है तो ये दो एक कर दे रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो इकतीस गुणा इक्कीस जब हम करते हैं तो ये हो जाता है छह सौ इक्यावन। अगले में आजमाते हैं, चलिए यही इकतालीस है, इकतालीस को उल्टा कर देंगे तो ये हो जाएगा फोर्टीन, और ट्वेंटी थ्री को उल्टा कर देंगे तो ये बत्तीस हो जाएगा, ठीक है। अब बत्तीस गुणा बत्तीस चक्को अड़सठ, बत्तीस चक्को कितना होता है, बत्तीस दूना चौंसठ, एक सौ अट्ठाईस की आठ हासिल बारह, बत्तीस एकम बारह, बत्तीस और बारह कितना हो गया चौवालीस, चार सौ अड़तालीस। बिल्कुल ये फॉर्मूला काम कर रहा है। तो इसको भी चेंज कर दो आप, चौबीस है, चौबीस का उल्टा कर दो बयालीस गुणा बाईस तो सेम ही रहेगा उल्टा सुल्टा, ठीक है। तो बयालीस गुणा बाईस जब मैं करता हूँ तो बाईस दूना चौवालीस की चार हासिल चार, बाईस चक्को अट्ठासी, अट्ठासी और चार बयानबे, यानी कि नौ सौ चौबीस इसका राइट आंसर होना चाहिए। तो ऑप्शन डी में भाई नौ सौ चौबीस, ठीक है। तो ऐसे निकल रहा है इसका उत्तर। यहाँ पे क्या करें, जो डिजिट हमको मल्टीप्लाई करके दिया उन डिजिटों को आप परस्पर बदल दे रहा है वो, ठीक है। तो ऐसे इसका उत्तर निकल रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिए गए आकृति में कितने त्रिभुज हैं? तो त्रिभुजों की संख्या देखिए यहाँ पे, देखिए ऐसा त्रिभुज जब भी मिलता है हमें, देखिए ध्यान से देखेंगे ना दोस्तों, तो ये देखिए पहला, ये देखिए ये वाला मैं अलग अलग कलर से बना रहा हूँ ताकि आप देख पाए इसको सही से। तीन इसमें हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे जो इसके जस्ट अपोजिट में नीचे वाला है देखिए, तीन इसमें हो गए, छह हो गया। अब मैं कलर चेंज कर रहा हूँ तब समझ में आएगा, ठीक है। आप देखिए सातवां त्रिभुज ये वाला होगा, ये ये पूरा बड़ा वाला है, ये हमारा सातवां त्रिभुज हो गया, ठीक है। और इसी के अपोजिट में जो नीचे वाला है ये हमारा आठवां त्रिभुज हो गया, ठीक है, ये आठवां हो गया। आप देखिए आगे मैं फिर कलर बदल रहा हूँ ताकि समझ में आए। और ये हो गया हमारा नौवां त्रिभुज, ये हो गया हमारा दसवां त्रिभुज, ये हमारा ग्यारहवां त्रिभुज, ये हमारा बारहवां त्रिभुज। और ऐसे दोस्तों बाहर जो हो जाएगा फाइनली, ये हमारा तेरहवां, ये हमारा चौदहवां, ये हमारा पंद्रहवां और ये हमारा सोलहवां त्रिभुज। यानी कि दिए गए आकृति में टोटल जो त्रिभुज हैं वो है सोलह, ठीक है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही उत्तर है, सोलह त्रिभुज हो जाएंगे इसमें, ठीक है। तो ऐसे निकालना पड़ता है, ठीक है, समझ पा रहे हैं, समझ गए होंगे आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन है देखिए इसमें, कहाँ चले गई पेन। कौन सी आकृति धर्मस्थल, मस्जिद, मंदिर के मध्य संबंध को सही रूप से निरूपित करती है? तो इनमें से कौन सी आकृति है भाई जो बताती है कि जो मंदिर, मस्जिद और जो हमारा मंदिर, मस्जिद और धर्मस्थल है उसको सही तरीके से रिलेट करती है, ठीक है, दिए गए विकल्पों में। तो ध्यान से देखिए दोस्तों, मेरे हिसाब से जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, मान लीजिए ये धर्म स्थल है, धर्म स्थल में कोई भी स्थल हो सकता है, ठीक है, धर्म स्थल के अंदर कोई भी स्थल हो सकता है और धर्म स्थल के अंदर ही आपका मंदिर भी हो सकता है, ये मंदिर हो गया, ठीक है, और इसी के अंदर मस्जिद भी हो सकती है, ये आपकी मस्जिद हो गई। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भैया ये वाला, तो ये ऑप्शन सी में है, ठीक है। तो सी वाली जो वैन आ रही है, सी वाला वैन आ रही, ये बिल्कुल सही उत्तर है इस क्वेश्चन का, ओके, ठीक है। तो समझ पाएंगे दोस्तों ये त्रिभुज वाला क्वेश्चन और समीकरणों को हमने हल किया। आशा करता हूँ अच्छे से क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। आज क्वेश्चन थोड़ा कम थे इसमें, चलिए कोई नहीं, अगला जो सेशन आएगा उसमें ज़्यादा क्वेश्चन देखेंगे। बाकी यहीं पे मैं सेशन को समाप्त करूंगा दोस्तों। काफ़ी महत्वपूर्ण रीजनिंग वाले क्लासेस आ रहे हैं, इनको आप स्किप मत करना। और बाकी जिन लोगों को टेस्ट सीरीज लगानी है आर ओ आर ओ प्रारंभिक परीक्षा के लिए, वो एप्लीकेशन स्टोर पर जाके आर ओ आर ओ वाला कोर्स ले लें। और साथ ही हाँ, जिन लोगों को करंट अफेयर्स का कोर्स चाहिए भाई, करंट अफेयर्स के लिए भी हमारे एप्लीकेशन स्टोर पे कोर्स है, current affairs life time course. Life time इसलिए है क्योंकि एक ही बार फीस देनी है इसकी, उसके बाद इसमें आपको हमेशा का एक्सेस मिल जाता है। अभी इस current affairs life time course में जनवरी 2023 से लेकर जनवरी 2023 से लेकर यूके करंट अफेयर नवंबर तक के और नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर की आपको एमसीक्यूज मिल जाएंगे टेस्ट सीरीज में, ठीक है। यानी कि इसमें हमने हर महीने की टेस्ट सीरीज दिया आपको, दो टेस्ट टेस्ट सीरीज इसमें हर महीने अपलोड होती है। मंथली जितने भी एमसीक्यूज होते हैं, मंथली जितने भी क्वेश्चन होते हैं, वो टेस्ट सीरीज के माध्यम से आपको इस कोर्स के अंतर्गत दिए जाते हैं, उत्तराखंड करंट अफेयर्स के भी और नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर्स के भी। तो जो भी आपको करंट अफेयर्स यहाँ पे आ, हल करने हैं या करंट अफेयर्स का रिवीजन करना है, तो उसके लिए एक बेहतरीन कोर्स है ये करंट अफेयर्स लाइफ टाइम वाला कोर्स, तो इसको आप इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी देखिए और कोई डाउट क्वेरी हो आपका और कोई भी आपको सवाल हो, फीडबैक हो, आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। हमेशा की तरह जाने से पहले बोलूंगा अपने जीवन में कम से कम एक पेड़ लगाएं और लोगों को भी इसके लिए अवेयर करें, मोटिवेट करें। So guys thank you for watching, जल्दी मुलाकात होगी। जय हिंद, जय देवभूमि।